देखिए पहले की बात करना चाहूँ यहाँ पर इलेक्ट्रिकल टाइमर कुछ इस तरीके की शेप के अंदर आपको देखने को मिलता है। जो सबसे बेसिक जो टाइमर होता है वो कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। अब इलेक्ट्रिकल टाइमर, देखिए टाइमर की बात करें यहाँ पर एक बहुत ही बढ़िया वर्ड है टाइमर। टाइमर वर्ड लिया है टाइम से, दैट टाइम का मतलब क्या होता है कि आपके पास कोई भी टाइम हो रहा है उस समय के लिए। अब देखिए इलेक्ट्रिकल टाइमर क्या काम करता है बेसिकली कि आपकी जो करंट है उस करंट को फ्लो होने के लिए आपको टाइम डिले देता है। मतलब मैं आपको बोलना चाहूँ यहाँ पर सिंपल सी लैंग्वेज के अंदर कि आपके पास कोई करंट फ्लो हो रही है और आपको उस करंट को कोई पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए क्या करना है, स्टॉप करना है, तो आप उस जगह पर टाइमर का यूज कर सकते हैं। देखिए मेजरली जो टाइमर है वो उस वक्त किया जाता है जैसे कि आपके कोई इंडस्ट्री है, उस इंडस्ट्री के अंदर जो आपकी मोटर है वो मोटर आपके पास एग्जैक्ट उसी टाइम पर स्टार्ट होनी चाहिए, या फिर जैसे ही उसे स्टार्ट किया जा रहा है आपके पास इंडस्ट्री के अंदर जो भी मोटर्स होती है उस मोटर को जैसे ही स्टार्ट किया जाता है, स्टार्ट होने के कुछ टाइम पीरियड के बाद में आपकी मोटर को स्टार्ट होना चाहिए, तो वहां पर हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल टाइमर का यूज करते हैं। अब इलेक्ट्रिकल टाइमर के अंदर क्या होता है, आपके पास एक ऐसा सर्किटरी लगी होती है जिसकी वजह से आपके पास जो करंट उस तक फ्लो होने में आपके पास कुछ टाइम लेती है और उस टाइम पीरियड के दौरान आपके पास कोई भी करंट फ्लो नहीं होती है। अब ये डिपेंड करता है कि आपका टाइमर कौन सा है, क्योंकि देखिए दो तरीके के टाइमर आते हैं जिसके अंदर एक आपके पास टाइमर होता है जिसके अंदर आपके पास कोई भी करंट फ्लो हो रही है उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद, एंड उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद में आपकी करंट फ्लो होनी बंद हो जाती है। दूसरा टाइमर यहां पे होता है जिसके अंदर आपके पास पहले करंट फ्लो नहीं हो रही होती है और उसके बाद में नेक्स्ट में आपके पास करंट फ्लो स्टार्ट हो जाती है।